दोस्तों नमस्कार, मैं आकाश वर्मा अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। इसके पहले दो वीडियो डला हुआ है, अगर आपने नहीं देखा तो उसको पहले देख लीजिए, फिर उसके बाद ये वीडियो देखिए। इसके पहले हम आपको इसके ऊपर वाला सारा चीज़ बता दिए हैं। अब देखते हैं रैम और रोम के बीच का अंतर। रैम और रोम में क्या डिफरेंस है। देखिए, ये रैम है, ये रोम है, ठीक है। रैम जो है वोलाटाइल मेमोरी है और रोम जो है नॉन वोलाटाइल है। मेमोरी कैपेसिटी जो है दो सौ छप्पन जी बी पर चिप हो सकता है और रोम जो है चार से आठ एम बी पर चिप हो सकता है, ठीक है। रीड एंड राइट बोथ दोनों हो सकता है, ओनली रीड, ठीक है। फास्ट होता है रैम, इसके कंपेयर में स्लो होता है रैम। रोम ये टेम्परेरी होता है और ये परमानेंट होता है। ये प्राइमरी मेमोरी है, ये सेकेंडरी मेमोरी है। Stored data in RAM lost in case of power failure, sorry case of power failure, मतलब अगर पावर चला जाता है तो डाटा भी चला जाएगा। Data relate retained in ROM even if power is turn off, data नहीं जाएगा। और इसमें देखिए processor can directly access the RAM, इसमें प्रोसेसर जो है डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता रोम को। ये कास्ट जो इसका हाई होता है और इसके अपेक्षा ये थोड़ा कम, मतलब कम हाई होता है। और S, S RAM, D RAM, E, E RAM, ये सब चीज़ें, इनके बीच का डिफरेंस आपने देख लिया। अब हम देखते हैं प्राइमरी और secondary memory. Primary and secondary memory देखते हैं। प्राइमरी मेमोरी में और सेकेंडरी मेमोरी में क्या अंतर है, आइए देखते हैं। Primary memory is directly accessible by process CPU. Primary memory जो है प्रोसेसर या सीपीयू द्वारा सीधे पहुंचने योग्य होता है। Secondary memory is not directly accessible by CPU. C CPU द्वारा सेकेंडरी मेमोरी से सीधे पहुंचना योग्य नहीं है। नेचर, ये तो बेसिक था। नेचर देखते हैं। यह प्राथमिक मेमोरी में कुछ हिस्सों की प्रकृति भिन्न भिन्न होती है। रैम प्रकृति में वोलाटाइल है और रोम जो है नॉन वोलाटाइल है।
ये आपका प्राइमरी मेमोरी है और यह हमेशा प्रकृति में नॉन वोलाटाइल होता है, याद रखिएगा। सेकेंडरी मेमोरी जो है हमेशा क्या होगा, नॉन वोलाटाइल होगा। और प्राइमरी मेमोरी जो है, रैम जो है वोलाटाइल होता है, रोम जो है नॉन वोलाटाइल होता है। अब आगे देखते हैं डाटा के क्या डिफरेंस है। वर्तमान में निष्पादित होने वाले निर्देशों या डेटा को मुख्य मेमोरी में कॉपी किया जाता है। और सेकेंडरी में देखते हैं, अस्थायी रूप से संग्रहित किए जाने वाले डेटा को सेकेंडरी मेमोरी कहा जाता है। वोलाटिलिटी में देखते हैं, प्राथमिक मेमोरी आमतौर पर वोलाटाइल होता है, सेकेंडरी मेमोरी जो है नॉन तौर पे आमतौर पे नॉन वोलाटाइल होता है। फॉर्मेशन देखते हैं, प्राथमिक मेमोरी जो है सेमीकंडक्टर से बनता है, सेकेंडरी मेमोरी चुंबकीय एवं ऑप्टिकल मटेरियल से बनता है। ये याद करने वाली चीज़ है। जो प्राइमरी मेमोरी होगा वो सेमीकंडक्टर से बनेगा, जो सेकेंडरी मेमोरी होगा वह चुंबकीय और ऑप्टिकल मटेरियल से बनता है, ऑप्टिकल मटेरियल से बनता है। आगे देखते हैं एक्सेस स्पीड। प्राथमिक मेमोरी में डेटा एक्सेस करना तेज है, ठीक है, प्राइमरी में। सेकेंडरी में डेटा एक्सेस करना थोड़ा धीमा है। और प्राथमिक मेमोरी मुख्य मेमोरी या आंतरिक मेमोरी के रूप में भी जाना जाता है, इसको मेन मेमोरी भी कहा जाता है। सेकेंडरी मेमोरी को एक्सटर्नल मेमोरी या ऑक्सिलरी मेमोरी के रूप में जाना जाता है। कंप्यूटर में एक छोटी प्राथमिक मेमोरी होती है, साइज के डिफरेंस देख रहे हैं हम लोग। कंप्यूटर में एक बड़ी सेकेंडरी मेमोरी होती है। एक्सपेंस, प्राथमिक मेमोरी डिवाइस सेकेंडरी मेमोरी के उपकरणों की तुलना में अधिक महंगे होते हैं, ठीक है। प्राथमिक मेमोरी डिवाइस की तुलना में सेकेंडरी मेमोरी कम महंगे होते हैं। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं कौन कौन से हैं प्राइमरी मेमोरी के। रैम, रोम, cache memory, P ROM, E P ROM, register, E T C, याद रखिएगा इन सबको। अब सेकेंडरी मेमोरी में आपका आता है hard disk, floppy disk, magnetic tapes इत्यादि, ई टी सी। अब हम पढ़ते हैं सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर क्या है? Application software are simply application are often called productivity program और end user program because they enable the user to complete tasks such as creating document, spreadsheet, database and publication, doing online Research, sending mail, designing graphics, running business and even playing games etc. Application software is specific to task. It is the design for can be simple as calculator application or complex as word processing application. When you begin creating a document, the word processing software has already set the margin, font style and size and the line spacing for you, but you can change this setting and you have many more formatting option available. For example, word processor application mark it easy to add color, heading and picture, delete, copy, move, change and document appearance to suit your need. अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, जैसे डॉक्यूमेंट बनाना, स्प्रेडशीट बनाना, डेटाबेस एप्लीकेशन जो होता है और पावर पॉइंट वगैरह, ये सब क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं। देखते हैं विभिन्न प्रकार के application software. Application suite suite जो है, एप्लीकेशन सूट देखते हैं, इसमें अनेक एप्लीकेशन को एक साथ किया जाता है। इसमें संबंधित कार्य, उसकी सुविधाएं और उसके उपयोगकर्ता इंटरफेस एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं। अब देखते हैं दूसरा एंटरप्राइज सॉफ्टवेयर। देखिए, हो सकता है ऑप्शन में दे दें कि ये किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है, तो जैसे इंटरप्राइज सॉफ्टवेयर पूछे किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है, तो याद रखिएगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। हमको खुद से ही क्वेश्चन बना लेना है कि इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। इंटरप्राइज सॉफ्टवेयर एक विशाल डिस्ट्रीब्यूटेड एनवायरनमेंट में संगठन की ज़रूरत और डेटा प्रवाह को एक्सेस करता है। अब enterprise infrastructure software, enterprise software system को सपोर्ट करने के लिए आवश्यक क्षमताएं प्रदान करता है। Infra information worker software, information नाम से ही पता चल रहा है। एजुकेशन सॉफ्टवेयर, एजुकेशन से मीडिया डेवलपमेंट सॉफ्टवेयर, मीडिया से। अब देखते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर। अब तक हम देख रहे थे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और मेन जो सॉफ्टवेयर होते हैं दो प्रकार का, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है और एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिस पे हम काम करते हैं, मतलब जैसे वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, जिस पे हम काम करते हैं वो जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। और सिस्टम सॉफ्टवेयर, सिस्टम सॉफ्टवेयर देखते हैं क्या है। System software is responsible for controlling, integrating and managing the individual Hardware components of computer system. You know that an instruction is the set of program that has to be feed to the computer for operation of computer system has whole. When you search on computer, the program in RAM is execute which active difference unit your computer and mark sorry makes it ready for you to your on it work on it. This set of program can be called system software. System software एक कंप्यूटर सिस्टम के व्यक्तिगत हार्डवेयर घटकों को नियंत्रित, एकत्रित, संबंधित करने के लिए जिम्मेदार है। आप जानते हैं कि एक निर्देश अनेक प्रोग्राम का एक सेट है जिसे कंप्यूटर सिस्टम के संचालन के लिए रन कराया जाता है। जब आप कंप्यूटर स्विच ऑन करते हैं, रैम में लिखे हुए प्रोग्राम निर्देश सिस्टम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन पैकेजों को कम समय और प्रयास के साथ कंप्यूटर चलाने की अनुमति देता है। याद रखें, सिस्टम सॉफ्टवेयर के बिना एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर चलाना संभव नहीं है। तो ये चीज़ लाइन यहाँ देख लीजिएगा, जब आपके सिस्टम में सॉफ्टवेयर रहेगा, सिस्टम सॉफ्टवेयर, तभी आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर चला पाएंगे। सिस्टम सॉफ्टवेयर का विकास एक जटिल कार्य है। इसके लिए कंप्यूटर प्रौद्योगिकी के व्यापक ज्ञान की आवश्यकता होती है। डॉस, यूनिक्स, विंडोज कुछ व्यापक सिस्टम। अब यहाँ पे देखिए, जैसे वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, उसी प्रकार डॉस, यूनिक्स, विंडोज जो है ये क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है। क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर। ठीक है, याद रखिएगा, डॉस, यूनिक्स, विंडोज। ये पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है, फिर पूछेगा कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए आपको। ठीक है, सिस्टम्स और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर देखते हैं। System software, system software is the type of software which is the interface between application software and system. कह रहा है कि यह एक मीडिएटर है जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम के बीच में कार्य करता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर एक प्रकार का सॉफ्टवेयर जो एप्लीकेशन और सॉफ्टवेयर और सिस्टम के बीच में इंटरफेस है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है? Application software is the type of software which run as per user request. It run on the platform which is the providing by software system software. Application software एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो उपयोगकर्ता के अनुरोध के अनुसार चलता है। यह प्लेटफॉर्म पर चलता है जो कि सिस्टम सॉफ्टवेयर द्वारा प्रदान किया जाता है।
अब डेवलपमेंट लैंग्वेज देखते हैं। सामान्य प्रणाली में सॉफ्टवेयर को लो लो लेवल लैंग्वेज में विकसित किया जाता है, जो सिस्टम सिस्टम हार्डवेयर के साथ बातचीत करके अनुकूल करता है। तो याद रखिएगा जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है वो लो लेवल लैंग्वेज पे काम करता है, जबकि application software high level language पे काम करता है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है वो आपका लो लेवल लैंग्वेज पे काम करता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है हाई लेवल लैंग्वेज पे काम करता है। लैंग्वेज हम आगे पढ़ेंगे, लैंग्वेज के बारे में भी। यूजेज कंप्यूटर, देखिए system software is use use for operating computer hardware. Computer hardware के संचालन के लिए सिस्टम सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। On other hand application software is use by user to perform specific task. दूसरी ओर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उपयोग उपयोगकर्ता द्वारा विशिष्ट कार्य करने के लिए किया जाता है। अब देखते हैं इंस्टॉलेशन। ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होने पर कंप्यूटर पर सिस्टम सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होने पर कंप्यूटर में सिस्टम सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया जाता है। दूसरी ओर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर उपयोगकर्ता की आवश्यकता के अनुसार इंस्टॉल किया जाता है। On the other hand application software are install according to user require. User का जैसा रिक्वायर होता है उसी अनुसार एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होता है। अब डिपेंडेंसी देखते हैं। System software can run independency, it provides platform for running application software. System software जो है स्वतंत्र है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर चलाने के लिए ज़रूरी होता है, एक मतलब मंच प्रदान करता है, एक प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। On other hand application software can run independently, they can't run without the presence of system software. दूसरी ओर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर स्वतंत्र रूप से नहीं चलाया जा सकता, वे सिस्टम सॉफ्टवेयर की उपस्थिति के बिना नहीं चल सकते। Some examples of system software are compiler, assembler, debugger, driver. System software के कुछ उदाहरण हैं कंपाइलर, असेंबलर, डिबगर और driver. On other hand some example of application software word processor, web browser, media player, ये सब आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं। याद रखिएगा ये सब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के उदाहरण हैं word processor, web browser, media player. और इसके उदाहरण हैं कंपाइलर, असेंबलर, डिबगर, ड्राइवर।
जब यही सब नाम देता है तो फिर कंफ्यूज हो जाते हैं कि अगर डिगबर दे दिया, डिगबर किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है, तो याद रखिएगा सिस्टम सॉफ्टवेयर है। ड्राइवर सिस्टम सॉफ्टवेयर है, असेंबलर, कंपाइलर, ये सब सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं। प्रोसेसर, व ब्राउज़र, मीडिया प्लेयर, ये सब क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अब देखते हैं utility software. Utility software is software design to help the analyse, configure, optimize and maintain a computer. It is used to support the computer infrastructure is a context the application to application software which is aimed the directly performing task that benefit ordinary user. Utility software एक सॉफ्टवेयर है जिसे कंप्यूटर के विश्लेषण, कॉन्फ़िगर, अनुकूलन या बनाए रखने की मदद करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। इसको उपयोग कंप्यूटर इंफ्रास्ट्रक्चर का समर्थन करने के लिए किया जाता है। एप्लीकेशन आम उपयोगकर्ताओं को लाभान्वित करते हैं। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर जो है तीन प्रकार के होते हैं। पूछेगा अगर यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं, तो तीन प्रकार के होते हैं। सिस्टम यूटिलिटीज और स्टोरेज डिवाइस, मैग्नेटिक यूटिलिटीज और एक होता है file management utilities. System utilities जो है यह antivirus utilities can for computer virus and block the block and remove them. Antivirus utilities computer virus के लिए कौन स्कैन करते हैं और उसे ब्लॉक या हटा देते हैं। देखिए जो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है वह एक सिस्टम यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, तो याद रखिएगा कि एंटीवायरस यूटिलिटी कंप्यूटर सॉफ्टवेयर जो है वायरस को ब्लॉक या हटा देते हैं। अब clipboard manager expand the clipboard functionality of operating system. Clipboard manager एक ऑपरेटिंग सिस्टम की क्लिपबोर्ड कार्यक्षमता पर विस्तार करते हैं। यहाँ पे हम देख रहे हैं यूटिलिटी के अंतर्गत जो तीन सॉफ्टवेयर हैं उनके बारे में। तो पहला देख रहे हैं सिस्टम यूटिलिटी। अब सिस्टम यूटिलिटी जो है कंप्यूटर एक्सेस कंट्रोल सॉफ्टवेयर अनुदान एवं सिस्टम संसाधनों तक पहुंच के लिए अनुरोध से इनकार करता है। Computer access control software grant to denied and request for access the system resources.
Debugger typically permitted to explain the modification data and program the instruction in memory disk. Diagnostic program that determine the and report operating status of computer hardware and software. Memory testers one example network utilize analyze the computer network connectivity, configure network setting, check the data transfer and log event. Package manager are used to configure, install, keep the data, other software and other computer. System profile provide details information about install software and hardware. दूसरा देखते हैं storage device management utility. Backups make backup software make copies of all information stored on disk and other restored the entire disk. In event of disk failure or selected files the accidentally deleted and corrupted. Backup software एक डिस्क या संग्रहित सभी जानकारी को प्रतियां बनाता है, तो या तो डिस्क फेलियर या चयनित फाइलों को पूरी डिस्क जो है पुनर्स्थापित करता है या गलती से नष्ट। मैनेजमेंट यूटिलिटीज का का क्रिप्टोग्राफिक यूटिलाइज जो है, क्रिप्टोग्राफिक यूटिलाइज सिस्टम्स और फाइलों का एनक्रिप्ट डिस्क्रिप्ट डिस्क्रिप्ट करती है। और डाटा कंप्रेशन यूटिलाइज, ये यूटिलाइज में तीन सॉफ्टवेयर हैं, उनका ये तीसरा सॉफ्टवेयर है, ठीक है। अब आगे देखते हैं यूटिलिटी प्रोग्राम। यूटिलिटी प्रोग्राम के कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। Disk scanner. Disk scanner is used to detect physical and logical program of disk and all operating system provide disk scanner and manage computer disk. Antivirus, A type of software that is used to detect the remove virus is called antivirus software. Antivirus program con- contain information about different known virus. They can detect virus and remove them. अब देखिए यहाँ पे एक जो कंपाइलर वर्ड जो है ना, इससे क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो कंपाइलर को हम लोग देख लेते हैं क्या है compiler. Compiler is the kind of system software specially known as utility program. Compiler software kind of system software. Compiler जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर का एक डिजाइन किया गया यूटिलिटी प्रोग्राम है। Compiler translate the high level language to no level to low level language so that data instruction pass the through your program is access with the help of compiler. Compiler किसी हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज यानी मशीन लेवल लैंग्वेज में परिवर्तित कर देता है। ये वाली जो लाइन है ना, आपको याद कर लेना चाहिए, ठीक है। जैसे कंपाइलर जो है, कंपाइलर जो है क्या करता है, लो लेवल लैंग्वेज को हाई लेवल लैंग्वेज में, सॉरी हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में परिवर्तित कर देता है, यानी कि मशीन लेवल कोड में परिवर्तित कर देता है। ये वाली चीज़ पूछता है कि हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कौन परिवर्तित करता है, तो कंपाइलर करता है। कौन करता है? कंपाइलर करता है। कौन करता है? कंपाइलर करता है। Low level language, high level language को लो लेवल में, यहाँ पे देख लीजिए लिखा है ना, compiler translate high level language to low level language, ताकि आपके प्रोग्राम से गुजरने वाले डेटा और निर्देशों को कंपाइलर की मदद से एग्जीक्यूट किया जाए। कंपाइलर पहले प्रोग्राम में होने वाले एरर के लिए पूरी तरह जांच करता है और अगर प्रोग्राम में कोई सिंटैक्स त्रुटि है तो यह कंपाइल करता है और प्रोसेस को निष्पादित करने के लिए भेजता है। यदि प्रोग्राम में कुछ त्रुटि या गलतियां बनी हुई तो यह प्रोग्राम को सिंटैक्स या प्रोसीजर के बारे में पुनर्विचार करने के लिए संकेत देगा। कंपाइलर का उपयोग सी, सी प्लस प्लस आदि में किया जाता है। अब यहाँ पे देखिए, ये सब जो है ना, यही सब परीक्षा में पूछता है और बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जैसे कंपाइलर क्या है, कंपाइलर एक यूटिलिटी क्या सिस्टम सॉफ्टवेयर है। कंपाइलर एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो एक यूटिलिटी प्रोग्राम है, ठीक है। और कंपाइलर जो हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल में परिवर्तित करता है या जैसे या मशीन लेवल लैंग्वेज में परिवर्तित करता है, ठीक है। कंपाइलर का उपयोग सी, सी प्लस प्लस में किया जाता है, याद कर लीजिएगा इसको, इतना दो तीन पॉइंट इसमें से याद कर लीजिएगा। अब देखिए इंटरप्रेटर, इंटरप्रेटर जो है, interpreter is also translator which trans, uh, translates high level language into machine level language code be execute, but if different from the compiler it check program line by line. When it get the first line correct then it send the execute. When if there are any mistake execute the program during, during developing, uh, running program, program process Developing process the uh, prompted you reflect the error where is compiler check the entire program. Once the program is correct, sends execute, otherwise uh, prompt you the recondition. Con, देखते हैं इंटरप्रे अब देखते हैं interpreter. Interpreter is also translator which translate high level language into machine level code to be execute, but it differ from the compiler. It check the program line by line and when it get the first line correct then send to execute, and when you are not any mistake exit, exit in the program during developing process, then it prompt you to rectify error, whereas compiler checks entire program at once. If the program is correct, send execute, otherwise promote you can recondition uh, interpreter. It use the Visual Basic etc. Interpreter भी एक अनुवादक है जो उच्च स्तरीय भाषा को निष्पादित करने के लिए मशीन स्तर कोड में अनुवाद करता है, लेकिन यह कंपाइलर से भिन्न होता है। यह प्रोग्राम लाइन बाय लाइन जांचता है। अब पूछता है निम्नलिखित में से कौन जो है लाइन बाय लाइन चेक करता है, तो याद रखिएगा क्या है, ये क्या है, इंटरप्रेटर। ठीक है, कंपाइलर भी उसमें दिया रहेगा, तो कंपाइलर नहीं लगाना आपको, इंटरप्रेटर लगाना है। जब यह पहली पंक्ति सही हो जाता है तो निष्पादित करने के लिए भेज देता है, और जब कोई गलती होती है तो प्रोग्राम में मौजूद प्रक्रिया के दौरान उसको आपको त्रुटि सुधारने के लिए प्रेरित करता है, मतलब इंफॉर्मेशन भेजेगा आपको। जबकि कंपाइलर पूरे प्रोग्राम को एक बार में चेक करता है, अगर प्रोग्राम सही है तो आपको निष्पादित करने के लिए भेजता है, अन्यथा रिकंडीशन रिकॉन्सिडर को संकेत देते हैं। और इंटरप्रेटर का उपयोग विजुअल बेसिक आदि में किया जाता है, याद रखिएगा विजुअल बेसिक आदि में किया जाता है। असेंबलर देख लेते हैं, आप देख लीजिएगा ये जो मैं बता रहा हूँ कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर, इसमें से ज़रूर क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा।
It is used to assembly level language which is used to translate mnemonics and register variable to machine level code to be executed, and the assembler is program that converts assembly level language into machine code. It make the basic commands and operation from assembly code, convert them into binary code to can be recognized by a specific type of processor. Assembler are similar to compiler in, in that they produce executable code. इसका उपयोग असेंबली लेवल लैंग्वेज में किया जाता है जो कि मेनमॉइज का अनुवाद करने के लिए वेरिएबल को मशीन लेवल कोड को रजिस्टर करने के लिए किया जाता है। असेंबलर का प्रोग्राम जो असेंबली लैंग्वेज को मशीन कोड में परिवर्तित करता है या असेंबली कोड में मूल कमांड या संचालन देता है, इसे बाइनरी कोड में परिवर्तित करता है जिसे एक विशेष प्रकार का प्रोसेसर द्वारा पहचाना जा सकता है। असेंबलर कंपाइलर के समान ही होते हैं जिसे निष्पादन योग्य कोड का उत्पादन करते हैं। असेंबलर का उपयोग जो है असेंबली लेवल लैंग्वेज में किया जाता है। ठीक, ये लास्ट आज देखते हैं high level language. High level language is the programming language which use text command written the general English near the user comprehension. This kind of programming language need to compiler or interpreter so that program code may, may be converted into machine level code. Example of high level language is C, C plus plus, Basic, Fortran, Java, Visual Basic, etc. उच्च स्तरीय भाषा प्रोग्रामिंग भाषा है। यह क्या है? हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्रामिंग है, याद रखिएगा, हाई लेवल नाम में ही है, ठीक है, जिसका उपयोग करता सामान्य अंग्रेजी में लिखे गए टेक्स्ट आदेशों का उपयोग करती है। इस तरह के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को कंपाइलर या इंटरप्रेटर की ज़रूरत होती है ताकि प्रोग्राम कोड को मशीन लेवल कोड में बदला जा सके। उच्च स्तरीय भाषा के लिए सी प्लस प्लस, ठीक है, एग्जाम्पल हाई लेवल लैंग्वेज में C, C plus plus, Basic, Fortran, Java, Visual Basic आता है, ठीक है। अब open source and proprietary software ये देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए। Thank you.